नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel RJ nursing academy पर। फ्रेंड्स, आज बात करने वाले NORCET 5 mains examination 2023 का मेमोरी बेस्ड आंसर की के बारे में बात करेंगे, जो कि आपका NORCET 6 के लिए जो मेंस का एग्जाम है 2024 में, उसके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट साबित होने वाला है। इससे आपको आइडिया लग जाता है कि सिनेरियो बेस्ड जो क्वेश्चंस पेपर है वो किस प्रकार से एग्जाम में पूछा जाता है और इसका जो पैटर्न है क्या रहने वाला है, वो आपको यहाँ पे आइडिया लग जाएगा। तो इस प्रकार से बात करते हैं आंसर की के बारे में, जो कि 2023 का पेपर रहने वाला मेंस का। तो बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। A patient is in near drowning, first organ irreversible damage is. यदि एक पेशेंट डूबने वाला पानी में, तो उसका फर्स्ट कौन सा ऑर्गन है जो इरिवर्सिबल डैमेज है? ब्रेन, किडनी, लंग्स और हार्ट। तो राइट आंसर यहाँ पर रहने वाला ऑप्शन ए ब्रेन इसका राइट आंसर रहने वाला है। जैसे कि आप देख सकते हो, the two major sequence of the drownings are the CNS and cardiac system. जो ड्राउनिंग के टाइम में दो मेजर सिम्टम जो सीक्वेंस रहती है सीएनएस की और कार्डियक सिस्टम की। Within two minutes most victims lose conscious and within four to six minute will develop irreversible brain injury. Okay, तो इस प्रकार से इसका रेशनल भी आप देख सकते हो। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेकंड है, जिसमें एक मैच द फॉलोइंग क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है, जिसमें वे इस साइड में वैक्सीन दी गई है और इसमें इनका यहाँ पे रूट दिया गया है, वैक्सीनेशन विथ रूट। तो ओपीवी जो वैक्सीनेशन है वो किसके कैसे दिया जाता है, आईपीवी कैसे दिया जाता है, ये भी कैसे दिया जाता है और मीजल्स यहाँ पे कैसे दिया जाता है। तो इसके चार ऑप्शन ऐसे वहाँ पे एग्जाम में दिए गए थे। तो सबसे पहले इनके राइट आंसर्स के बारे में बात करते हैं। तो ओपीवी जो वैक्सीनेशन है वो दिया जाता है ओरली, देन आईपीवी जो वैक्सीनेशन है वो दिया जाता है यहाँ पे इंट्रामस्कुलर, और हिब जो वैक्सीनेशन है वो दिया जाता है इंट्राडर्मल, और जो मीजल्स वैक्सीनेशन है वो दिया जाता है सबक्यूटेनियस है। तो इस प्रकार से इनका यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन ए रहने वाला है। बट जो आईपीवी वैक्सीनेशन है, ओके, ये कैसे दिया जाता है, ये इंट्राडर्मली भी इसको दिया जाता है। क्या इसका राइट आंसर है, क्या होने वाला है, वो भी आप कमेंट्स कर सकते हो। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री के बारे में। Central venous pressure is use to measure pressure of. तो सेंट्रल वेनस प्रेशर जो है कि किस पार्ट ऑफ द हार्ट के लिए यूज किया जाता है प्रेशर मेजर करने के लिए, right atrium, left atrium, right ventricle और लेफ्ट वेंट्रिकल्स। तो राइट आंसर है option option A, right atrium का जो प्रेशर है उसको मेजर करने के लिए सीवीपी का यूज किया जाता है। नेक्स्ट है question number four, pacemaker is placed on the patient and discharge after eight days, what is the least priority teaching to be given. तो लिस्ट प्रायोरिटी टीचिंग यहाँ पे क्या रहने वाली है, आठ दिन बाद में पेसमेकर जो प्लेस किया उसके बाद में वो डिस्चार्ज हो रहा है। चार ऑप्शंस आपके पास में रहने वाले हैं, teach about the malfunction of the pacemaker, और टेक मेडिकेशंस ऑन द टाइम, और teach about the need for the pacemaker, और टेक फॉलो अप। तो राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन सी इसका रहने वाला है, जिसमें उसको टीच करवाना है कि पेसमेकर की यहाँ पे क्या नीड आपको रहने वाली है।
नेक्स्ट है question number 5, pre operative patient is given fluid for the what reason. Pre operative patient को फ्लूइड क्यों दिया जाता है? तो इसका एक ही ऑप्शन यहाँ पे प्राप्त हुआ है, जो कि to maintain the hydration. Hydration को मेंटेन करने के लिए यहाँ पे प्री ऑपरेटिव जो पेशेंट है उसको यहाँ पे फ्लूइड दिया जाता है। Question number 6, IV infusion rate is thirty five M G per hours is to be given and drugs is dissolve in three fifty M G in five hundred M L D N S. तो इसका एक जो यूनिवर्सल फॉर्मूला होता है, desired amount upon available amount into M L. Okay, तो इस प्रकार से अगर इसमें रखते हैं तो thirty five M L M G per hours, then available कितना अपने पास में रहने वाला है थ्री हंड्रेड एम जी, किसके अंदर five hundred M L D N S में। तो इस प्रकार से अगर इसको कट करें तो आप देख सकते हो 35 से 35 कट चुका है। यहाँ पे इसका जो राइट आंसर है 50, इसका यहाँ पे राइट आंसर रहने वाला है। नेक्स्ट है question number 70, validity of copper T three eighty A is. तो कॉपर टी तीन सौ अस्सी ए का यहाँ पे वैधता या वैलिडिटी पूछी गई है। तो तीन ऑप्शन यहाँ पे रहने वाले हैं, 10 ईयर, 5 ईयर और 1 ईयर। तो राइट आंसर है इसका 10 ईयर, इसका राइट आंसर रहने वाला है। सबसे ज्यादा जो टाइम पीरियड है कॉपर टी 380 का यहाँ पे रहने वाला है। नेक्स्ट है question number 8, patient have hopelessness, helplessness and depend on the family for the daily care, she told no one care her. तो इसका राइट आंसर एक ही यहाँ पे रहने वाला है, माइल्ड डिप्रेशन, मॉडरेट डिप्रेशन और सीवियर डिप्रेशन। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 9, जिसमें एक डायग्राम वहाँ पे पूछा गया था, जिसमें यहाँ पे पूछा गया कि identify the image given the below, supine positions, lateral positions, recovery position. तो राइट आंसर ऑप्शन सी इसका रहने वाला है, जो कि ये क्या कौन सी पोजीशन है, इसको रिकवरी पोजीशंस के लिए बोला जाता है। नेक्स्ट है question number 10, site for lumbar puncture in the children. Children के अंदर लंबर पंचर की साइट यहाँ पे पूछी गई है, तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन से एल फोर एल फाइव इसका राइट आंसर रहने वाला है। कुछ भी अगर आपको डाउट है या क्वेश्चंस में आंसर गलत है तो आप कमेंट्स कर सकते हो, जिससे कि नेक्स्ट वीडियो में उसको इंक्लूड किया जा सके। Question number 11, a patient on the pancreatitis continuous nasogastric tube suctioning output is less, nurse would. तो एक pancreatitis continuous nasogastric tube suctioning किया जा रहा है तो उसका आउटपुट लेस हो रहा है, तो क्या वहाँ पे नर्सेज करने वाली है? Change NG tube, call the physician और चेक फॉर ट्यूब ब्लॉक। तो यहाँ पे ऑप्शन सी राइट आंसर है, जिसमें चेक फॉर ट्यूब ब्लॉक या किंक। ओके, तो ये भी इसका राइट आंसर यहाँ पर रहने वाला है। नेक्स्ट है question number 12, a patient continue NG tube suctioning cause. तो कंटिन्यूअस एनजी ट्यूब सक्शनिंग किया जा रहा है तो उसमें क्या आपको डेवलप होने के चांसेस है? मेटाबॉलिक एल्केलोसिस, हाइपरकेलेमिया, हाइपोकेलेमिया और मेटाबॉलिक एसिडोसिस। तो जो एसिड है जो कि एब्डोमेन के अंदर क्या होता है, एसिड होता है। ओके, जब कंटिन्यूअस नेजोगैस्ट्रिक ट्यूब सक्शनिंग वहां पे किया जा रहा है तो इसका जो एसिड है वो बाहर निकल जाता है और उसमें क्या बचता है, एल्केलाई।
तो इस प्रकार से इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन ए मेटाबॉलिक एल्कलोसिस यहाँ पे डेवलप होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, जो कि नॉर्सेट मेंस का जो एग्जाम है उसके अंदर लगभग तीन से चार क्वेश्चन है वो क्वेश्चन है वो यहाँ पे ईसीजी से रिलेटेड पूछे गए हैं, जिसमें से ये एक ये डायग्राम रहने वाला है जिसमें यहाँ पे पूछा गया है कि इसको आपको आइडेंटिफाई करना है वेंट्रिकुलर फिब्रिलेशन, वेंट्रिकुलर टेकिकार्डिया और आर्टेरियल फिब्रिलेशन। तो राइट आंसर है यहाँ पे वेंट्रिकुलर फिब्रिलेशन। नेक्स्ट है question number forty, identify the given image. जो यहाँ पे एक इमेज दी गई है इसको आइडेंटिफाई करना है, जो कि राइट आंसर यहाँ पे रहने वाला है वॉर्टेक्स ईटी कप प्रेशर गॉज, जिसको मैनोमीटर के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है question number fifteen, identify the image, जो कि यहाँ पे एक इमेज दी गई है और इसको आपको आइडेंटिफाई करना है। राइट आंसर है ट्रेकियल डायलेटर। तो ये भी क्वेश्चन वहाँ पे पूछा गया है। नेक्स्ट है sixteen number, a patient is on the pancreas pernicious anaemia, patient are understands what the statement. तो एक पेशेंट पर्निशियस एनीमिया का, तो पेशेंट उसके बारे में क्या स्टेटमेंट समझता है। तो पर्निशियस एनीमिया में क्या होता है, जो विटामिन बी ट्वेल्व है, ओके, विटामिन बी ट्वेल्व की यहाँ पे डेफिशिएंसी हो जाती है, जिससे क्या होता है कि जो इंट्रिंसिक फैक्टर है, ओके, इंट्रिंसिक फैक्टर की यहाँ पे कमी हो जाती है। इंट्रिंसिक फैक्टर की कमी होने से क्या होता है, जो विटामिन बी ट्वेल्व का जो डेफि एब्जॉर्प्शन है वो यहाँ पे डिक्रीज हो जाता है। तो इस प्रकार से इसमें तीन ऑप्शंस दिए गए, I learn how perform I injections, I am going for the इसको सोकिंग स्मोकिंग सीजन और I will take oral iron. तो राइट आंसर ऑप्शन ए जो किसका राइट आंसर माना गया है। नेक्स्ट है question number seventeen, the medication route of injection iron dextran. तो आयरन डेक्सट्रान का यहाँ पे मेडिकेशन का रूट क्या रहने वाला है, ये क्वेश्चन से नॉर्सेट है जो सिक्स है उसके अंदर प्री के अंदर भी क्वेश्चन पूछा गया जिसमें उसका डायग्राम दिया गया था और पूछा गया कि कौन सा इंजेक्शन है या कौन सा टेक्निक रहने वाला है। तो इसके जो तीन ऑप्शन है सबक्यूटेनियस, आईएम और जेट ट्रैक्ट है। तो जो the medication जो आयरन डेक्सट्रान है उसका कौन सा रूट रहता है, जेट ट्रैक्ट मेथड इसके लिए यूज किया जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एटीन, डिमेंशिया प्रीकॉक्स जो कि सिजोफ्रेनिया है, inverted as a diagnostic concept by. तो ये डायग्नोस्टिक जो कंसेप्ट है किसके द्वारा दिया गया है, राइट आंसर है option A Emil Kraepelin. Next है question number nineteen, Lyme disease better treatment. तो लाइम डिजीज का बेटर ट्रीटमेंट यहाँ पे क्या रहने वाला है, हाई प्रोटीन, एम्फोटेरिसिन और टेट्रासाइक्लिन। तो राइट आंसर है ऑप्शन सी टेट्रासाइक्लिन इसका यहाँ पे राइट आंसर रहने वाला है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, जिसमें क्वेश्चन है post operative day first risk for of following complications है। तो पोस्ट ऑपरेटिव डे फर्स्ट के लिए कौन सा कॉम्प्लिकेशंस यहाँ पे रहने वाला है, न्यूमोनिया, एटेलेक्टेसिस, पल्मोनरी एडिमा। तो राइट आंसर है ऑप्शन बी एटेलेक्टेसिस इसका right answer. Next question number twenty one, a schizophrenic clients who is experiencing thoughts of having special power states that I am a messenger from the another planets and can rule the earth, the nurses assess this behavior is।
रहने वाला है।
तो इस प्रकार से यहाँ पे सिनेरियो बेस्ड क्वेश्चंस वहाँ पे आपको मिलने वाले हैं जो कि मेंस के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट साबित होने वाले हैं। तो इसमें एक सिजोफ्रेनिक क्लाइंट है जो अपने आप को यहाँ पे स्पेशल पावर के अकॉर्डिंग यहाँ पे समझ रहा है और वो बोलता है कि मैं अनदर प्लानेट से आया हूँ और एक मैसेंजर के तौर पे अर्थ में काम कर रहा हूँ। तो इसमें किस प्रकार का बिहेवियर आपको असेस करना है? चार ऑप्शन है, delusion of the grandeur, idea of preference और डिल्यूजन्स ऑफ पर्सिक्यूशंस और थॉट ब्रॉडकास्टिंग। तो राइट आंसर यहाँ पे delusion of the grandeur. Delusion of the grandeur में एक पेशेंट क्या होता है, अपने आप को सुपीरियर यहाँ पे समझना स्टार्ट कर देता है। नेक्स्ट है question number 22, A 6-month-old infant is receiving ribavirin for the treatment of the respiratory syncytial virus. Ribavirin is administered via which of the uh, following route? तो यहाँ पे जो रिबाविरिन का रूट पूछा गया कि किस प्रकार से उसको दिया जाता है, ओरल, आईएम, आईवी और एरोजोल। तो राइट आंसर ऑप्शन डी इसका रहने वाला है। एरोजोल के माध्यम से जो रिबाविरिन इंजेक्शन है या जो भी मेडिसिन है उसको यहाँ पे दिया जाता है। नेक्स्ट है question number 23, A 5-year-old child has suffered second degree thermal burn over 30% of the body. 48 hours after the burn injury, the nurse must begins to monitor the child for the which one of the following complications. एक 5 ईयर का बच्चा है, 30% बर्न हो चुका, थर्मल बर्न, तो उसमें 48 आवर्स बाद में कौन से कॉम्प्लिकेशंस वहाँ पे आपको मिलने वाले हैं? Severe hypotension, decrease cardiac output, fluid volume excess और फ्लूइड वॉल्यूम डेफिसिट। तो राइट आंसर इसका रहने वाला है वो है option C, fluid volume excess. Next है question number 24, patient with emphysema which positions would be prefer. एक पेशेंट है उसको एम्फाइजेमा कौन सी पोजीशंस आप देने वाले हो? High Fowler's, semi Fowler's, supine और प्रोन पोजीशन। तो राइट आंसर ऑप्शन बी इसका option A, high Fowler's position. Next है 25 number, recommended dose of adrenaline for the neonatal resuscitation condition. तो एड्रेनलिन का नियोनेटल रिससिटेशन कंडीशंस में जो रिकमेंडेड डोज है वो कितना रहने वाला है? तो राइट आंसर है यहाँ पे option C, 0.01 mg per kg body weight है, 0.1 ml पर केजी, या इसका रेशियो में अगर बात करें तो 1 रेशियो 10,000 इसका यहाँ पे डोज माना जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 26 से, a client admitted in the labour 42 week of the gestations have 3 centimetre dilation receiving oxytocin. Patient have contractions at 30 seconds rate, what is the appropriate nursing intervention? तो 42 वीक ऑफ गेस्टेशंस का एक लेबर के अंदर एडमिट हुआ पेशेंट, तो उसमें 3 सेंटीमीटर डायलेशन है जिसमें ऑक्सीटोसिन यहाँ पे स्टार्ट हो चुका है, कर दिया गया है। तो पेशेंट को कॉन्ट्रैक्शन है एट 30 सेकेंड रेट में, तो उसका अप्रोप्रिएट नर्सिंग इंटरवेंशन यहाँ पे क्या रहने वाला है? तो चार ऑप्शन है, notification to the physician, check fetal heart rate, delivery BCS patient in transitional phase और टर्न ऑफ ऑक्सीटोसिन। तो जो यहाँ पे कॉन्ट्रैक्शन एक नॉर्मल कॉन्ट्रैक्शन आपको मिलने वाले हैं, उसका जो लेबर का जो टाइम है वो भी 42 वीक्स हो चुका है, 3 सेंटीमीटर डायलेशन भी हो चुका है। तो इसका जो आपने को क्या करना है, टर्न ऑफ the oxytocin जो मेडिसिन है उसको यहाँ पे टर्न ऑफ कर देना है। नेक्स्ट है question number 27, legal alcohol for the driving in the India. India के अंदर जो ड्राइविंग कैंडिडेट्स है उनके लिए लीगल अल्कोहल कितना माना गया है, तो तीन चार ऑप्शन है, thirty M G, forty M G, fifty M G और ट्वेंटी एम जी। तो राइट आंसर यहाँ पे thirty M G in the hundred M L blood. तो इसके रेशनल भी देख सकते हो। In India the permeable blood alcohol content B S C is set at the 0.03% per 100 ml blood. That's work out of 30 mg of the alcohol per 100 ml of the blood. मतलब 100 ml blood के अंदर जो आपका अल्कोहल का लेवल है 30 mg यदि है तो वो लीगल यहाँ पे इंडिया के अंदर माना जाता है। नेक्स्ट है question number 28, a nurse should carefully monitor a client for the following side effect of the MgSO4। तो MgSO4 का यहाँ पे साइड इफेक्ट पूछा गया है, तो respiratory depression, epigastric pain, tachypnoea, visual blurring. तो राइट आंसर यहाँ पे रहने वाला ऑप्शन ए रेस्पिरेटरी डिप्रेशन, जो कि मोस्ट कॉमन इसके साइड इफेक्ट यहाँ पे रहने वाले हैं। नेक्स्ट है question number 29, A postpartum clients complain of the rectal pressure and severe pain in the perineum. This may be indicate of the, तो इससे क्या इंडिकेट करता है? A hematoma of the vaginal and vulva और सिस्टाइटिस, कॉन्स्टिपेशन और आफ्टर बर्थ पेन। तो राइट आंसर है option A, a hematoma of the vagina and vulva. Next है question number 30, after tonsillectomy which positions given. Tonsillectomy के बाद में कौन सा पोजीशन यहाँ पे प्रोवाइड किया जाता है? सुपाइन, प्रोन, सेमी फाउलर्स और साइड लाइन। तो राइट आंसर है इसका साइड लाइन जो पोजीशन है वो यहाँ पे प्रोवाइड की जाती है। नेक्स्ट है 31, which of the medicine would most likely potentiate और इवालुएट सीरम डिजॉक्सिन लेवल। तो कौन सा मेडिकेशन है जो इवालुएट करती है डिजॉक्सिन लेवल को? डिजीबाइंड और क्यूनिडिपिन, थायराइड एजेंट और केसीएल। तो राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन बी क्यूनिडिपिन, क्यूनिडिन। नेक्स्ट है question number 32, the nurse would needs to monitor the serum glucose level of the client receiving which of the following medications owing to its effects on the glycogenolysis and insulin release. तो कौन सा मेडिकेशन इसके लिए दिया जाता है? प्रोपेनोलोल, डोबुटामाइन, नोरेपिनेफ्रिन और एपिनेफ्रिन। तो राइट आंसर है इसका ऑप्शन डी एपिनेफ्रिन या एड्रेनालिन। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 33, जो कि एक डायग्राम वहां पे पूछा गया था जिसमें patient give the chemotherapy from 4 week identify the image. एक पेशेंट है उसको कीमोथेरेपी 4 वीक से दिया जा रहा है, तो ये किस प्रकार का इमेज रहने वाला है ऐसा वहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है, जिसमें चार ऑप्शन यहाँ पे रहने वाले हैं, PICC line, central line, cannula with extension line. तो राइट आंसर इसका रहने वाला है option A PICC line. Next है question number 34, during the second station, during the plus two station the position of the fetal head is. तो प्लस टू स्टेशन पूछा गया तो इसका पोजीशन यहाँ पे क्या रहने वाला है, तो इसको बोला जाता है इस्चियल स्पाइन। यदि इसके ऊपर से यहाँ पे रहने वाला है तो plus minus one, minus two, minus three और माइनस फोर, माइनस फाइव, तो इस प्रकार से इसका लेवल रहता है। इस्चियल स्पाइन से यदि नीचे फीटल हेड है तो यहाँ पे प्लस वन, Okay, plus two, plus three, इस प्रकार से उसका प्लस फाइव तक रहता है। यदि इसियल स्पाइन से ऊपर है तो माइनस में रहता है, इसियल स्पाइन से नीचे है तो इसका रहता है प्लस में। तो प्लस टू यहाँ पे रहने वाला है तो इसियल स्पाइन के नीचे यहाँ पे रहने वाला है प्लस टू में। तो इसके अंदर चार ऑप्शन है, below ischial spine, just above the pelvic inlet, above the ischial spine और बिहाइंड इसियल स्पाइन। तो राइट आंसर है option A below ischial spine, क्योंकि प्लस टू यहाँ पे रहने वाला है तो जो इसियल स्पाइन है इसके नीचे यहाँ पे रहने वाला है तो प्लस टू इसको बोला गया है। नेक्स्ट है question number thirty five, a three year child with thirty percent burn, check the fluid status. तो फ्लूइड स्टेटस को कैसे चेक किया जाता है? तो यूरिन आउटपुट के माध्यम से इसका जो फ्लूइड स्टेटस है उससे चेक किया जाता है। नेक्स्ट है thirty six, when a patient is administered haloperidol and exhibit involuntary uncontrollable movements, what is the type of the movement commonly referred to as? तो जो हेलोपेरिडोल इंजेक्ट मेडिसिन दिया जाता है तो इससे क्या होता है, एक्स्ट्रा पिरामिडल जो सिम्टम्स है वो प्रोड्यूस होते हैं और एक्स्ट्रा पिरामिडल सिम्टम प्रोड्यूस होने के बाद में जो ऑप्शन है डिस्काइनेसिया और एकेथेसिस, तो डिस्काइनेसिया जो है इसका राइट आंसर यहाँ पे रहने वाला है। नेक्स्ट है question number thirty seven, normal value of the M M S E mini mental status examination का जो नॉर्मल वैल्यू है वो वहाँ पे पूछा गया, चार ऑप्शंस नहीं मिले बट इसके जो स्कोरिंग है चारों वो यहाँ पे बता दिया गया है। तो राइट आंसर इसका नॉर्मल जो रेंज है ट्वेंटी फोर टू थर्टी इसका यहाँ पे राइट आंसर रहने वाला है। नेक्स्ट है question number thirty eight, after receiving a blood transfusion following major surgery a patient develop tachycardia and experience difficulty in the breathing, which of the following reaction is most likely indicative of. तो मेजर सर्जरी के लिए उसमें ब्लड ट्रांसफ्यूजन किया गया है तो पेशेंट में डेवलप हो रहा है टेकिकार्डिया और डिफिकल्टी ब्रीदिंग में है, तो क्या उसमें इंडिकेटिव हो सकता है रिएक्शंस के लिए, allergic reaction, haemolytic reactions, post transfusion lungs reaction. तो राइट आंसर यहाँ पे रहने वाला option A allergic reaction. Next है question number thirty nine, which of the following drugs contraindications in dilated hypertrophied cardiomyopathy. तो राइट आंसर है चार ऑप्शन है, प्रोपेनोलोल, वेजोडाइलेटर, पॉजिटिव आइनोट्रॉप्स और डाययूरेटिक्स। तो right answer option C positive inotropes. Next है question number forty, the nurse analyse the laboratory result of a child with haemophilia, the nurse understand that which result will most likely to be abnormal in this child. तो इसके अंदर क्या एबनॉर्मलिटी रहने वाली है, partial thromboplastin time, haematocrit level, haemoglobin level और प्लेटलेट्स काउंट। तो राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन ए पार्शियल थ्रोम्बोप्लास्टिन जो टाइम है वो यहाँ पे एबनॉर्मल रहने वाला है। Next question number forty one, the patient have urinary retentions, nurse tell him to pressure on the suprapubic area is. तो यूरिनरी रिटेंशन है तो उसमें प्रेशर्स लगाना सुप्राप्यूबिक एरिया में, तो किस प्रकार का मैन्यूवर वहाँ पे यूज किया जाता है? तो राइट आंसर तो इसका क्रेड मैन्यूवर है। क्रेड मैन्यूवर का यहाँ पे रेशनल्स बात कर लेते हैं। Credie manoeuvre is the medical techniques use to assess the emptying of the bladder, specially in the case of the urinary retention. It's typically performed by the health care professionals such as nurses या फिजिशियन के द्वारा इसको परफॉर्म किया जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 42, Patient with MRSA MRSA infections kept in the isolation, nurse perform colostomy care, what contact precautions nurse should taken. एक एम आर एस ए की एक इन्फेक्शियस डिजीज है, इसको पेशेंट को आइसोलेशन में रखा जाता है, तो नर्स परफॉर्म करिए कोलोस्टोमी केयर को, तो क्या प्रिकॉशंस वहाँ पे यूज करने वाले हैं? ग्लव्स, गाउन या shoe covers, gloves, gown, eye goggles और ग्लव्स और गाउन। तो राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन बी ग्लव्स, गाउन और आई गोगल आपको यहाँ पे यूज कर लेना है। नेक्स्ट एक question number 43, when evaluating a clients with symptoms of shock, it is important for the nurse to determine, differentiate between the neurogenic and hypovolemic shock. The symptoms of neurogenic shock differ from the hypovolemic shock is that. तो यहाँ पे न्यूरोजेनिक और हाइपोवोलेमिक जो शॉक है उसमें डिफरेंस पूछा गया है। चार ऑप्शंस यहाँ पे रहने वाले हैं, जिसमें से राइट आंसर्स की अगर बात करें तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है, in neurogenic shock the skin is warm and dry. तो न्यूरोजेनिक शॉक के अंदर क्या रहता है, स्किन वार्म रहती है और ड्राई रहती है। ये इसका एक डिफरेंशिएट करने का तरीका है। नेक्स्ट है question number 44, a 5 year child is being discharged from the hospital after treated for the croup infection. Which one of the following instructions should be nurse given to the child mothers for the home treatment croup. तो उसके लिए क्या चाइल्ड की मदर को आप इन्फेक्ट वहाँ पे एडवाइस देने वाले हो कि उसमें घर पे क्या ट्रीटमेंट आपको देना है। चार ऑप्शंस रहने वाले हैं, give hot water bath, give cool moist vaporizer and encourage crying, और give large amount of the clear liquid if drooling occurs, और गिव एंटी हिस्टामिन्स मेडिसिन। तो राइट आंसर यहाँ पे रहने वाला है option A give hot water bath. तो हॉट वाटर बाथ आपको यहाँ पे देना है। Next question number 45, 3 year old child hospitalised with burn covering her trunk and lower extremities, which of the following would the nurse use to assess the adequacy of the fluid resuscitation in the burn child. चार ऑप्शन है, pulse rate, urine output, serum potassium level और ब्लड प्रेशर है। तो राइट आंसर यहाँ पे रहने वाला यूरिन आउटपुट आपको यहाँ पे देखना है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है जो कि 46 है और क्वेश्चन लेंथी है, सिनेरियो बेस्ड क्वेश्चन रहने वाला है। A 7 year old child is brought to the emergency at the midnight by his mother after symptoms of appeared abruptly. The nurse initial assessment revealed the temperature is 104.5 degree Fahrenheit or difficulty swallowing, drooling, absence of the spontaneous cough and agitation. These symptoms are indicative of the one of the following. किस प्रकार के सिम्टम्स ये रहने वाले हैं? Acute epiglottitis, acute tracheitis, acute laryngotracheobronchitis और एक्यूट स्पाज्मोडिक क्रॉप। तो राइट आंसर यहाँ पे रहने वाला ऑप्शन ए एक्यूट एपिग्लोटाइटिस, ये इसका राइट आंसर रहने वाला है। अगर क्वेश्चंस को आप ध्यान से पढ़ते हो और उसको सोचने का अगर टाइम देते हो तो आपका जो आंसर है वो करेक्ट यहाँ पे जाने वाला है।
47, prior to administering digoxin to the clients which congestive heart failure the nurse need to assess. तो क्या नर्स यहाँ पे असेस करने वाली है? Respiratory rate for the 1 minute, apical pulse for the 1 minute, radial pulse for the 2 minutes और radial pulse for the 1 minute. तो राइट आंसर यहाँ पे रहने वाला option B, apical pulse for the 1 minute आपको यहाँ पे देखना है। देन उसके बाद में ही आपको जो मेडिसिन है वो यहाँ पे एडमिनिस्टर कर लेना है। नेक्स्ट है question number 48, patient become agitated, irritated and tachycardia, what might have happened and what will be your intervention. तो क्या आपका इंटरवेंशन रहने वाला है? और catheter in the left ventricles, catheter misplace so repositions और न्यूमोथोरेक्स सो कंटिन्यू प्रोसीजर। तो राइट आंसर यहाँ पे रहने वाला option B, catheter misplace हो चुका है जिसको आपको रिपोजिशंस कर लेना है। नेक्स्ट है question number 49, frusemide given which time. तो यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा गया था कि एटी एम जी यहाँ पे फ्रूसामाइड जो कि लेसिक्स होता है, ओके, फ्रूसामाइड को लेसिक्स बोला जाता है, लेसिक्स एटी एम जी देना है और उसको बीडी देना, तो आपका क्या टाइमिंग पीरियड रहने वाला है? Morning six A M, evening six, six P M और डे टाइम, और यहाँ पे जो है बोथ ए एंड बी। तो जो इसका राइट आंसर रहने वाला ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है, बोथ ए एंड बी, जो कि इसका मॉर्निंग सिक्स ए एम देना है और इवनिंग सिक्स ए एम तक आपको देना है। तो ये दोनों इसके राइट आंसर रहने वाले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 50 number, when inserting central line catheter to the patient, patient is having dyspnoea, tachycardia, hypotension, what is the cause for this condition. तो क्या कॉज इस कंडीशन के लिए रहने वाले हैं? Pneumothorax develop in the patient, catheter goes inside right atrium और एयर एम्बोलिज्म। तो जो राइट आंसर है option A, pneumothorax develop in the patient. तो इस प्रकार से टोटल 50 क्वेश्चंस के बारे में बात कर चुके हैं। नेक्स्ट जो 50 क्वेश्चन है उसके बारे में नेक्स्ट जो वीडियोस के अंदर बात करने वाले। कुछ भी क्वेश्चंस में अगर डाउट है या आंसर आपको गलत लगा तो कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करना है, जिससे कि नेक्स्ट वीडियो में उसको कंप्लीट कर सके। तो इस प्रकार से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहे, मस्त रहे। धन्यवाद फ्रेंड्स।